भाई और भेनों, कॉंग्रेस आज पुरे देश में पचास सीट पाने के लिए संगर्ष कर रही है, क्योंकि कॉंग्रेस के पास नेता कंफ्यूज है और सोच डिस्फ्यूज है उपर से अहंकार चरम पर है, कॉंग्रेस की नीतियां बनाने वाले, राजीव गांधी जी के खास सलाकार और वर्तमान में ये नामदार के गुरु, उन्होंने 84 के दंगों को लेकर जो कहा, उसको पूरे देश में प्रतिक्रिया हुई है, ये आप भी देख रहे हैं, साथियों, नामदार के ये खास अमेरिका से आये हुए, उनके गुरु ने कहा है, कि 84 में जो हुआ, वो हुआ, हुआ, तो हुआ, ये कॉंग्रेस की सोच को दर्साता है, कॉंग्रेस के अहंकार को दिखाता है, साथियों, आज मैं बठिन्दा से, पूरे पंजाब की तरफ से, कॉंग्रेस से पूछना चाहता हूँ, कि वे कब तक, वो इसी तरह, हमारे जखमों पर नमक छड़कती रहेगी,